कहते हैं कि इतना Drama तो लड़की भी नहीं करती जितना Drama bitcoin कर रहा है, और ये Drama कहीं ना कहीं ज़रूरी भी है। और जो हम डिस्कस करते आ रहे हैं कि एक परफेक्ट टाइम जब आएगा तो मार्केट के अंदर आपको एक ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगी। एक परफेक्ट, एक सही टाइम आएगा तो bitcoin आपको एक लाख डॉलर भी ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा एक्सचेंजेस के ऊपर। ठीक है, ड्रामे ज़रूरी हैं, लेकिन उन ड्रामों के बीच में हो क्या रहा है, बहुत सारे ट्रेडर्स का लॉस हो रहा है। और पिछले एक दो महीने से जब से bitcoin ने I think मार्च में ही हाई लगा दिया था, अप्रैल, मई और जून, अब तक जो लिक्विडेशंस हुए हैं, अगर मैं तीनों महीने का लिक्विडेशन डेटा उठाऊं तो सबसे ज़्यादा लिक्विडेशंस लॉन्ग वालों के हुए हैं, क्योंकि bitcoin 73 को ब्रेक ही नहीं कर पाया, नीचे ही चल रहा है। अगर ब्रेक कर पाता तो शॉर्ट्स के भी लिक्विडेशन होते, और ऐसा भी नहीं है कि शॉर्ट्स के लिक्विडेशन नहीं हुआ है, शॉर्ट्स के हुए हैं लेकिन बहुत कम है। लेकिन बड़े लेवल पे लॉन्ग्स वालों ने पिछले तीन महीनों में अपना पैसा गंवाया है। कल bitcoin के प्राइस गिर गए थे कहाँ तक, sixty three thousand three hundred dollar तक, अभी वापस आ गए हैं sixty four thousand four hundred and twenty seven पे। ये है डेली टाइम फ्रेम bitcoin का। ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, Drama ज़रूरी है, तभी तो अक्टूबर में मज़ा आएगा, तभी तो अक्टूबर में मार्केट अपने रंग दिखाएगा, है ना। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये वीक भी अगर जाता है रेड में, जो कि जा ही रहा है, ठीक है, आज सैटरडे है, कल संडे है, परसों वीकली कैंडल क्लोज हो जाएगी, और आखिरी वीक भी हमने कहा है कि साठ इकसठ बासठ की रेंज दिख सकती है। तो जून मंथ कुछ खास रहेगा नहीं, ठीक है, एंड में भी कुछ खास नहीं होने वाला, बीच में एक आधा गेम हो जाए शॉर्ट्स के लिक्विडेशंस के लिए तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो अब कहाँ क्लोजिंग मिलती है इस मंथ की, साठ इकसठ पे मिलती है, और यही देखना ज़रूरी है कि जुलाई का महीना भी हम देखें हैं तो मे बी हमको bitcoin पचपन से लेके साठ इकसठ बासठ की रेंज में दिख जाए जुलाई का महीना भी, है ना। अगर चीज़ें थोड़ा और नीचे जाती हैं तो, और जैसे जैसे फिर अगस्त सितंबर आएंगे तो फिर गाड़ी ट्रैक पे आ सकती है धीरे धीरे। लेकिन सबसे पहले जून मंथ की क्लोजिंग का वेट करेंगे। तो bitcoin अभी चल रहा है sixty four thousand four hundred dollars के ऊपर। शुरुआत करेंगे आज के टॉप गेनर से, एल एफ टी कॉइन आज टॉप गेनर की लिस्ट में, और अपने प्रीमियम चैनल में हम इसकी ट्रेड डिस्कस कर चुके हैं। आज छब्बीस परसेंट प्राइस बढ़ते हुए एल एफ टी के, जैसा हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं वैसा आज रिजल्ट एल एफ टी का दिख रहा है। मोग भी चल रहा है आज बीस परसेंट, बेक के प्राइस तो कंटिन्यू बढ़ ही रहे हैं सत्रह परसेंट, ए टी एच भी चल रहा है फोर्टीन परसेंट, और साथ के साथ यहाँ पे एम डी टी है ग्यारह परसेंट, पोंक ग्यारह, जी एफ टी टेन परसेंट और ए जी आई है नाइन परसेंट। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है Bybit की तरफ से। Don't forget about this exciting offer for V I P from Bybit card. Bybit card को लेके यहाँ पे कुछ एक्साइटिंग ऑफर्स हैं, और क्या एक्साइटिंग ऑफर्स हैं, spend ten thousand E U R U S D With your Bybit card by seven July 2024 and get 150 USDT in trading bonuses. तो एक तरह से बहुत सारे एक्सचेंजेस के खुद के कार्ड हैं और उनके ऊपर अच्छे ऑफर भी चलते रहते हैं टाइम टाइम के ऊपर। तो Bybit भी अपने कार्ड पे एक अच्छा ऑफर दे रहा है यहाँ पे, ठीक है, लेकिन कुछ स्पेंड आपको खर्चा <laughs> करना पड़ेगा, उसके बाद जाके आपको ये बोनसेस मिलेंगे। तो इन दिनों सबसे बड़ी खबर चल रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की crypto, जो तीन crypto हैं, मतलब crypto dot com will support supporting the Fetch A I, F E T, Ocean Protocol, Ocean और Singularity Net AGIX token merge. इन टोकन्स का मर्ज हो चुका है अभी आ, दो दिन पहले Binance ने भी Support किया और अब पंप भी हो रहे थे, हमने डिस्कस किया था। And the merger will combine AGIX Ocean into F E T और Fetch A I will be rename to Artificial Super Intelligence Alliance. तो मर्ज हो चुका है इन तीनों cryptocurrencies का, ठीक है, मतलब बहुत बड़ी अपडेट है यहाँ पे। Fetch A I, Ocean Protocol and Singularity Net token merge. Next हम बात करेंगे बियर कॉइन के बारे में। बियर कॉइन के प्राइस जब ये मार्केट में आया था नो डाउट बहुत ही अच्छा पंप हो रहा था। और कहते हैं ना जब वेल्स पैसा डालती हैं स्टार्टिंग में किसी कॉइन से अच्छा प्रॉफिट बुक करने की उनकी मंशा होती है ना, तो ऐसा ही होता है। लेकिन जब प्रॉफिट बुकिंग की इस लेवल पे जाके यहाँ पे जो प्रॉफिट बुकिंग्स हुई हैं वो इतनी तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग्स हुई हैं कि प्राइस जहाँ से ऊपर उठा था, जहाँ जिस लेवल से ये कॉइन आया था उससे भी नीचे आ गया। कितने दिन के अंदर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और आज बारहवां दिन, यानी दो हफ्ते के अंदर इसका प्राइस 0.57 डॉलर से कहाँ गिर गया, 0.045 पे आ गया है। मतलब एक ज़ीरो प्राइस में ऐड कर लिया, कहाँ तो 0.57 था और कहाँ 0.045 आ चुका है। ये हाल चल रहे हैं बियर के। उम्मीद है वापस लेवल ऊपर जा सकते हैं 0.1 तक, लेकिन थोड़ा सा रिस्की ट्रेड रहेगी। और इतना ही नहीं, बहुत सारी वेल्स ने अच्छे प्रॉफिट बुकिंग तो यहाँ पे की है, लेकिन कुछ ऐसी वेल्स हैं जिनको अच्छा तगड़ा लॉस भी हुआ है बियर से। तो इस वेल का दर्द आप यहीं से समझ सकते हो। इस वेल ने अच्छा खर्चा किया था 7.6 मिलियन डॉलर का to buy 35 billion bear from May 25 से लेके जून 18, मतलब 25 मई से लेके 18 जून तक इसने 7.6 मिलियन डॉलर का खर्चा किया 35 बिलियन बियर खरीदने में। और रिजल्ट क्या मिला, which is now worth worth only 1.8 million dollar. 7.6 million dollar 1.8 million dollar रह गए। मतलब ये ऐसी वेल निकली जिसका लॉस हुआ मार्केट के अंदर बड़ा, मतलब ये सिनेरियो कभी-कभी देखने को मिलते हैं कि वेल को इतना मोटा लॉस हुआ, और ये मोटा लॉस ही है। He has lost 5.8 million dollar, यानी 47 से 48 करोड़ लगा लीजिए आप, 6 मिलियन डॉलर के करीब नंबर पहुंच गया। 47 से 48 करोड़ इस वेल को लॉस मिला बियर से। तो जहाँ एक वेल ने बियर से लॉस किया, वहाँ कुछ कॉइन्स के अंदर वेल्स के अच्छे मूवमेंट। अब ये इंसाइडर हैं या जो भी हैं, लेकिन इन्होंने अच्छा पैसा बनाया है, कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। The insight insider spent sixteen Solana, दो हज़ार इक्कीस सौ सोलाना, मतलब एक तरह से इक्कीस सौ डॉलर लगाए, यानी दो लाख से नंबर थोड़ा सा कम है, एक लाख सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार के करीब लगा लीजिए। इतना पैसा लगाया क्या खरीदने के लिए? गनिट खरीदने के लिए, ठीक है। और through multiple addresses eight hour ago, और quick he immediately sold all of it for five thousand four hundred and ninety one Solana. मतलब आप देखो कितना बड़ा यहाँ पे जो है प्रॉफिट बना है। सोलह सोलाना लगाई थी इक्कीस सौ डॉलर और पाँच हज़ार चार सौ इक्यानवे सोलाना बन गई, और इसने क्विक सेलिंग की सात हज़ार सात लाख इक्कीस हज़ार डॉलर्स की। मतलब इक्कीस सौ डॉलर, एक लाख सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार डॉलर, यहाँ पे छः करोड़ रुपया बन गया। जी हाँ, सात लाख इक्कीस हज़ार डॉलर तो इतना ही होता है, छः करोड़ बन गया। और making five thousand four hundred and seventy five Solana, यानी मतलब three hundred and forty three x का प्रॉफिट और एक लाख सत्तर हज़ार रुपया, अस्सी हज़ार रुपया बन गया छः करोड़ रुपया। तो गनिट से छः करोड़ बनाया और एक इंसाइडर ने ग्यारह हज़ार दो सौ उनतीस सोलाना बनाई, one point six million dollar बनाया in just two days, costly only twenty three Solana. इसने तीन हज़ार तीन सौ डॉलर लगाए, यानी तकरीबन तकरीबन हो गए ये दो लाख साठ हज़ार सत्तर हज़ार के बीच का नंबर हो गया, सत्तर हज़ार, दो लाख साठ हज़ार सत या दो लाख अस्सी हज़ार, three thousand three hundred dollars इतना ही होता है। और इन्वेस्ट किया था इसने भी हल्क के अंदर आ, सात सोलाना, सिर्फ सात सोलाना लगाई और कितने बन गई, पाँच हज़ार सात सौ साठ सोलाना बन गई। और इसमें गनिट के अंदर इसने भी सोलह सोलाना लगाई, ठीक है। और ये वही है जो अभी हमने डिस्कस किया है, five thousand four hundred and ninety one Solana इसने बना ली। मतलब हल्क और गनिट के अंदर इसने टोटल ग्यारह हज़ार दो सौ उनतीस सोलाना लगाई। लगाई कितनी थी? आ, सिर्फ ट्वेंटी थ्री सोलाना, मतलब तेईस सोलाना से कितनी बन गई, ग्यारह हज़ार नौ सौ, ग्यारह हज़ार दो सौ उनतीस और तेईस कितना, मतलब दो लाख साठ हज़ार रुपये से इसने कितना बना लिया, one point six million dollar, यानी तकरीबन तकरीबन ये नंबर पहुंच गया तेरह से चौदह करोड़। जी हाँ, थर्टीन टू फोर्टीन करोड़। आ, ये नंबर आपके सामने है, रिजल्ट आपके सामने है, कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, ये इंसाइडर भी हो सकते हैं, है ना, लेकिन नंबर बहुत बड़े शानदार हैं, बहुत ह्यूज हैं। सिर्फ दो लाख सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया और यहाँ पे 13 टू 14 करोड़ रुपीस बन गए दो दिन के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है डॉज विथ हैट को लेके। सोलाना का ये मीम कॉइन बहुत अच्छा पंप हुआ था, स्टार्टिंग इसी ने की थी एक वेव की, और इसी को लेके एक वेल की हलचल है। Whale deposit 12.6 million Doge with hat 23 million dollar के हैं to Binance in the past two days. पिछले कुछ टाइम से आपने ब्लास्ट का नाम ज़रूर सुना होगा। इसकी टीवीएल पिछले कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही थी। जब ये मार्केट में हलचल चल रही थी स्टार्टिंग से इसकी टीवीएल ज़बरदस्त बढ़ रही थी, और फाइनली अब जो है बिटगेट ने इसको लिस्टिंग का एक अपडेट आ गया, ठीक है। ब्लास्ट की इनिशियल लिस्टिंग, ब्लास्ट ब्लास्ट की लिस्टिंग हो रही है 26 जून को। हो सकता है बहुत सारे एक्सचेंजेस पे ब्लास्ट आपको देखने को मिले, ठीक है। तो बाय बिटगेट ने यहाँ पे अनाउंस कर दिया है ब्लास्ट की लिस्टिंग। आज की इस वीडियो करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट्स आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।